बोटार गाओं में आया लगता है इलेक्षन है बोटार गाओं में आया लगता है इलेक्षन है तमके साथ हे लाया लगता है इलेक्षन है बोटार खें कैसे आना हुआ हुकुप तक करो मैंने सोचा कुम लोगों का हाल कुछ क्या हूँ बाबा साई क्या है माजरा बताओ खुल के हमें इलेक्षन आने वाली है तो मैं आया हुआ मैंने बोला था तुमें इलेक्षन आने वाले है अरे बाबा रोट तूंगा उतार नहीं चाहिए अड़े बाबा पाने दोंगा बोतार नहीं चाहिए अड़े बाबा तुम सब चड़िये हो गयो क्या क्यों नहीं चाहिए हमारे बच्चे भूख से करोना में मर गए हमारे छोटे छोटे बच्चे माउं से बिछड़ गए हमारे नोजवान सारे बेरोजगार बन गए राशन के नाम पे हमें भिकारी कर गए हमारे आने वाली नसलों को गुलाम कर गए ताही तब कहां थे आप तो क्यूं आ जा गए अपने इलाज के लिए में दुपई गया था केटी को एड्मिशन करवाने में अमरीका गया था अपनी बीवी को घुमाने में इंग्लेंड गया था पाच साल पूरे हो गए जब में वापस आया था वान्सल पूरे हो गए जब मैं वापस आया था इस बार वोट दो बाबा कुम सब को टाइट दूंगा इस बार वोट दो पाबा तुम सब को दोखरी दूँगा अड़े बाबा राशन दूँगा वतार मर जाएंगे पर ना हम वोट देंगे वतार जाओ यहां से ना ना लोट के यहां मैं तुम सब को देख लूँगा काउं से बहर गर दूँगा हम गुलामी नहीं करेंगे हम अब इनसे नहीं डरेंगे अब ना इनको वोट देंगे दुलम के आगे नहीं जुगेंगे रोशन अपना मुल्क करेंगे रोशन पाकिस्तान करेंगे अब ना इनको वोट देंगे हम गुलामी नहीं करेंगे हम अब इनसे नहीं डरेंगे दुलम के आगे नहीं जुगेंगे रोशन अपनी सिंद करेंगे रोशन बलोचिस्तान करेंगे रोशन हम पंजाब करेंगे रोशन हम सरहत को करेंगे रोशन पाकिस्तान करेंगे दरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है बोतार नाई देखना है दोर कितना बागुए का दिल में अड़े बाबा भागुए लगता है सिर्भी बलोच पठा जाबी सब एक हो गए है पीजे क्या क्या है हुषह half